यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरी आज की रेस्पी है अनियन रिंग कुरकुरे प्यास के रिंग बच्चों को ये बहुत ही पसंद आते हैं तो चलिए फ्रेंड सुरू करते हैं रिंग्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दो प्यास बड़े साइस के प्यास को मैंने छील कर अच्छे से धो लिया था इसके बाद हम प्यास को कट करेंगे प्यास को गोल कट करना है प्यास को जादा पतला कटनी करना है थोड़ा सा मोटा कट करना है रिंग्स बनान करेंगे इसके बाद मैं मैदे की कोटिंग करूंगी थोड़ा सा मैदा डालूंगी मैदे को अच्छे से मिलाना है इससे होगा यह कि इसके उपर अच्छे से कोटिंग हो जाएगी जिससे यह और भी कुर्कुरे हो प्रेस ब्रेट कम दो कप मैने इसको घर पर बनाया है आप चाहें तो रेडी मेट भी ले सकते हैं इसके बाद मैं पेश्ट बनाऊंगी पेश्ट बनाने के लिए एक कप मैदा तीन बड़े चमस कॉर्ण फ्लोर एक चमस कुटी होई लाल मिर्च आप चाहें तो पिसी होई लाल मिर्च भी ले सकते हैं नमक स्वाद अंसर इसके बाद इन सबी चीज़ों को हम में लाएंगे अब मैं इसमें पानी डालूंगी एक अच्छा सा घोल तयार करना है जाड़ा होना चाहिए ना ज्यादा पतला मीडियम होना चाहिए इसमें कोई गुट्ली नहीं रहना चाहिए इससे अच्छे से चलाना है अब पेश्ट तयार है फ्रेंड इसको हम पास मिनिट के लिए सैट होने के लिए रख दिंगे फर्स स्टेप है सबसे पहले हम अनियों रिंग्स को लेके मैदे के पेश्ट में डिप करेंगे रिंग्स पे हमें अच्छे से कोटिंग करनी है मैदे के पेश्ट की सारी रिंग्स पे हमें इसी तरह कोटिंग करनी है मैदे के पेश्ट की कोटिंग हो चुकी है इसके बाद हमारा सेकंड श्टेप है ब्रेट करम अब हम रिंग्स पर ब्रेट करम लगाएंगे चारो तरब से हमें चारो तरफ से अच्छे से breadcrumb लगाना है rings पर देगिर हमें इस तरह breadcrumb लगाना है breadcrumb लग चुका है इसके बाद हम इसको लिकाल कर एक plate में side में रख देंगे इसके बाद हमें boy procedure फिर से repeat करना है सबसे पहले हमें मैदे के पेश्ट में अनियों डिप करना है और अच्छे से कोटिंग करनी है मैदे के पेश्ट की इसके बाद हम ब्रट करम लगाएंगे इसके बाद मैं इसमें एक एक करे रिंग्स टालूँगी फ्राइ करने के लिए गैस का फ्रेम हमें मीडियं रखना है ज्यादा हाई फ्रेम पे हमें फ्राइड नी करना है नहीं तो ये जल जाएंगे रिंग्स को फ्राई करते समय हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं ये और बीस बीस में हम पलटते रहेंगे रिंग्स को हलका गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है ये खाने में बहुत ही टेश्टी लगते हैं कि अच्छे लगने हैं देखने में और भी टेश्टी होते हैं इसके बाद हम बाकी रिंग्स भी इसी तरह प्राइब करेंगे हलका गोल्डन व्राउन होने तक प्राइब करना है गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है ज्यादा हाई नहीं रखना है अब इसको किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं फ्रेंड डिंग्स फ्राइब हो चुके हैं अब हम इसको प्लेट में लिखा लेंगे प्रेंड अनियन जिंस तयार है बनकर हमें कमेंट करके जरू बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल आइकन जरू दबाएं फिससे मेरी लेटिस वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जए